हेलो दोस्तों, welcome to our channel. हम देख रहे हैं थॉर लव एंड थंडर के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में लाइफ टाइम और या ओटीटी पर कब आने वाली है। वहीं टाइगर श्रॉफ की मूवी स्क्रू ढीला का अनाउंसमेंट हुआ था, उसके लिए एक बहुत ही बड़ा खतरा आ चुका है। तो पहले देखते हैं थॉर लव एंड थंडर के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, जबकि इस मूवी को टोटली हर लैंग्वेज में रिलीज किया गया था वर्ल्ड वाइड। इंडिया में भी हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नाडा, मलयालम सभी भाषाओं में, इंग्लिश में भी। इस मूवी का बजट 250 मिलियन डॉलर यानी इंडिया के हिसाब से दो सौ दस सौ करोड़ रुपया, जबकि इस मूवी ने लाइफ टाइम अपना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया 850 मिलियन, इंडिया के हिसाब से 670 सौ करोड़ रुपया। यह एक ब्लॉकबस्टर मूवी साबित होती है। अगर इंडिया का कलेक्शन के बारे में आपको बताया जाए तो इंडिया में इस मूवी ने अपना फर्स्ट वीकेंड में 79 करोड़ 7 लाख की कमाई की, वहीं सेकंड वीकेंड में 14 करोड़ 46 लाख की, थर्ड वीकेंड में 4 करोड़ 34 लाख की, फोर्थ वीकेंड लास्ट वीकेंड था इसका उस समय 1 करोड़ 69 लाख की कमाई की। वहीं इंडिया से इसका वर्ल्ड बॉक्स ऑफिस कलेक्शन रहा 100 करोड़ 2 लाख रुपया। इसी के साथ यह मूवी बहुत ही शानदार कमाई करी और इंडिया से बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला। वहीं आपको बता दें कि थॉर लव एंड थंडर का यह एक लास्ट पार्ट होने वाला है, इसके बाद थॉर का कोई भी पार्ट आने वाला नहीं, जो कि अगले मूवी में किसी और के मूवी में थॉर दिख सकते हैं, वो भी कम आशा है। मार्वल्स के मेकर ने बताया था कि थॉर का अब अगला पार्ट नहीं आने वाला है। वहीं आपको बता दें कि ओटीटी पर बहुत ही जल्द आने वाली है 8 सितंबर को। डिज्नी प्लस के हॉट स्टार पर देख सकते हैं, सभी भाषाओं में मिल जाएगी, हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम, इंग्लिश। और वहीं आपको बता दें कि टाइगर श्रॉफ की मूवी स्क्रू ढीला के लिए बहुत ही खतरा आ चुका है, जो भी यह बैकवर्ड का नारा चल रहा है पूरा बॉलीवुड के लिए, इसलिए टाइगर श्रॉफ की मूवी स्क्रू ढीला पर भी असर पड़ा है। मेकर्स बहुत ही चिंतित हैं कि इस मूवी का बजट 150 करोड़ रुपया बता रहे थे, तो अगर इतना बजट बड़ा बजट का मूवी बनेगा तो पहले इतनी बड़ी बड़ी बजट की मूवी बहुत ही डिजास्टर साबित हो रही है। वहीं वो लोग रिस्क नहीं लेना चाहते, इसलिए या तो इस मूवी को पोस्टपोन करने वाले हैं या फिर इसका बजट कम होने वाला है। देखते हैं क्या होगा, उसके लिए अपडेट आपको मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तो फटाक से सब्सक्राइब कर।